हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 37 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी डीप नेक पर। तो देखिए, मेरा मेन फैब्रिक है और ये अस्तर का कपड़ा है। अगर आप इस डिज़ाइन को अपने ब्लाउज़ के लिए बनाते हैं तो आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग डीप नेक का मेजरमेंट लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर ऊपर की तरफ एक लाइन ड्रॉ कर ली है। टोटल लंबाई रखी है मैंने साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। और डीप नेक के हिसाब से हमने शोल्डर रखे हैं साढ़े पाँच इंच, आर्म होल लिए हैं पौना छः इंच सैंतीस साइज़ के लिए। और यहाँ पर चेस्ट का चौथा भाग लिया है सवा नौ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे मार्जिन के लिए। मार्जिन आप चाहें तो दो इंच का भी रख सकते हैं। इस तरीके से मैंने चेस्ट की लाइन बनाई है। अब नीचे कमर का मेजरमेंट लेना है। कमर बत्तीस इंच है, उसका उसका चौथा भाग लेंगे हम यहाँ पर आठ इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। आर्म होल की गोलाई इस तरीके से देनी है और इसे कट कर लेना है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर बैक पार्ट की कटिंग कर ली है अस्तर पर। अब लेना है गले का मेजरमेंट। गले की जो विड्थ है वो रखी है मैंने ढाई इंच की। गले की टोटल लंबाई जो है वो साढ़े दस इंच ली है और नीचे से नेक विड्थ लिया है मैंने तीन इंच। इस तरीके से हमने यहाँ पर एक चौकोर बॉक्स बना लेना है और यहाँ पर मैं ड्रॉ कर रही हूँ मटका गला। तो हल्के हल्के हाथों से हमें पॉट गले का शेप देना है, देखिए इस तरीके से। तो गले का पैटर्न मैंने यहाँ पर बना लिया है। इसके ऊपर भी एक डिज़ाइन बनेगा तो उसके लिए भी हम यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे। पहले हमने गले को कट कर लेना है। अब देखिए, मैंने यहाँ पर लिया है पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग को डबल करके नीचे की तरफ रख लेंगे और एज it is हमने गले की मार्किंग कर लेनी है। तो इस तरीके से यहाँ पर गले की मार्किंग करेंगे। गले की मार्किंग करने के बाद बाहर की तरफ से एक इंच पेपर पेस्टिंग आपको बढ़ा लेना है। इस तरीके से एक्स्ट्रा लेना है और ये जो डिज़ाइन हमने यहाँ पर मैं ऊपर की तरफ बनाऊंगी उसे मैं इस तरीके से यहाँ पर मार्क कर रही हूँ। मार्किंग करने के बाद हमने इसे कट कर लेना है। तो इस तरीके से पेपर पेस्टिंग को कट करेंगे। ये देखिए, मैंने पेपर पेस्टिंग को कट कर दिया है और इसे मैं अटैच कर रही हूँ अस्तर के एक्स्ट्रा फैब्रिक पर। अगर आपके पास अस्तर अस्तर का कपड़ा नहीं बचता है तो आप जो अस्तर वाला बैक पार्ट है उसी पर इसे रखकर अटैच कर सकते हैं। अब मैं इसे मेन फैब्रिक पर रखकर कट कर रही हूँ। तो देखिए, कटिंग मेरी पूरी हो गई है। अब मैं कर रही हूँ इसका स्टिचिंग। तो सबसे पहले हमने नीचे की तरफ मेन फैब्रिक को रखना है और ऊपर की तरफ अस्तर के कपड़े को इस तरीके से रखते हुए पिन के साथ इसे अटैच करेंगे। और अब हमने यहाँ पर सिलाई लगानी है। तो कॉर्नर की एक सिलाई लगाकर बैक पार्ट और अस्तर के कपड़े को अटैच कर देंगे फिनिशिंग के साथ।
ये देखिए, मैंने यहाँ पर इसे अटैच कर लिया है। इसके बाद बाहर की तरफ से सिलाई लगाएंगे। बाहर वाली सिलाई लगाते समय हाथ से कपड़े को फिनिशिंग करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है हमने इस तरीके से। ये देखिए, मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और इसके बाद हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। तो बीच में जितना भी कपड़ा एक्स्ट्रा है इसे कट करके निकाल देंगे और बाहर की तरफ से भी कपड़े को एक्स्ट्रा जो है वो निकाल कर कट कर लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर दिया है और अब मैं यहाँ पर गला बना रही हूँ। तो गला बनाने के लिए मैंने जो अस्तर का कपड़ा है उस पर पेपर पेस्टिंग को सिलाई लगाई है। आप चाहें तो प्रेस करके इसे चिपका भी सकते हैं कपड़े के ऊपर, या फिर आप मेरी तरह सिलाई लगाकर अटैच कर सकते हैं। तो सिलाई मैंने यहाँ पर लगा दी है। इसके बाद मैं एक्स्ट्रा कपड़ा जो है बाहर की तरफ उसे कट करके निकाल रही हूँ और छोटे-छोटे कट हमने यहाँ पर लगा देने हैं। कट लगाने से हमारा जो गला है वो बहुत ही अच्छी तरीके से पलट के सीधा हो जाता है। तो यहाँ पर आप इस तरीके से कट लगा लें और इसे हमने अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। तो देखिए, इस तरीके से मैंने गले को अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है और इसके बाद देखिए नीचे की तरफ रखेंगे हम अस्तर के कपड़े को और ऊपर से यहाँ पर पिन लगाएंगे इसे। नीचे पेपर पेस्टिंग को रखा है, ऊपर बैक पार्ट को रखते हुए फिनिशिंग के साथ सिलाई लगानी है। एक पैर का मार्जिन लेते हुए अच्छे से पूरे नेक पर सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। इसके बाद मैं एक्स्ट्रा कपड़ा जो है बीच का इसे कट करके निकाल रही हूँ और पूरे ही नेक के ऊपर हमने छोटे-छोटे कट लगा देने हैं। ये कट लगाने से गला अच्छे से फोल्ड हो जाएगा आपका। तो देखिए, कट मैंने यहाँ पर पूरे नेक पर लगा लिए हैं। इसके बाद अब मैं इसे अंदर की तरफ कर रही हूँ। तो यहाँ पर नेक को हमने अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है और हाथों से इसका अच्छे से फिनिशिंग कर देना है। गले को फिनिशिंग देने के बाद अब एक सिलाई मैं ऊपर की तरफ से लगा रही हूँ। ये देखिए, यहाँ पर हमने ऊपर की तरफ से भी सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेना है। गले पर मैंने सिलाई लगा दी है और अब मैं गले पर लगाऊंगी पाइपिंग। आप इसे सिंपल रखना चाहें तो सिंपल भी रख सकते हैं या फिर मेरी तरह पाइपिंग लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर क्रॉस पट्टियाँ कट की हुई है। ये देखिए, तिरछी पट्टियाँ आपको कट कर लेना है और इसे इस तरीके से जोड़ लेना है।
क्रॉस पट्टी को जोड़ने का तरीका भी अलग होता है। आप देखिएगा मैं किस तरीके से जोड़ रही हूँ। इसी तरीके से इसे जोड़ करके पट्टी को आपको बड़ा करना है। और यहाँ पर मैं इसे सिलाई लगा रही हूँ लगाने से पहले। इसकी प, मैं इस पट्टी की पाइपिंग बनाऊंगी तो पाइपिंग लगाने से पहले हमने इसे एक तरफ से फोल्ड कर लेना है और अब बैक पार्ट के ऊपर इसे अटैच करना है। तो पाइपिंग की जो पट्टी है इसे हमने सीधा करके रखना है। ऊपर की तरफ से ब्लाउज़ को रखेंगे उल्टा करके और किनारे किनारे सिलाई लगाएंगे। कॉर्नर की सिलाई लगाकर हमने इसे अटैच कर देना है कपड़े के साथ। ये देखिए मैं यहाँ पर पट्टी को अटैच कर रही हूँ बैक पार्ट के साथ। तो ये मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे अटैच कर दिया है। अब देखिए पट्टी के ऊपर आपको छोटे छोटे कट लगाने होते हैं जिससे कि पाइपिंग आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाए। तो इस तरीके से कट लगाने के बाद अब मैं कर रही हूँ इसे अंदर की तरफ। तो अंदर की तरफ करते हुए हमने पाइपिंग बनाते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। ये देखिए यहाँ पर सिलाई लगाते जाएंगे और पाइपिंग को फोल्ड करते जाएंगे अंदर की तरफ। ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। तो गला मेरा बन करके तैयार हो गया है फिनिशिंग के साथ। और अब मैं यहाँ पर इसका डिज़ाइन बना रही हूँ। तो गले के बीच में जो डिज़ाइन मैंने ड्रॉ किया था इसे मैं कट कर रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर डिज़ाइन को कट कर लेना है और इसके बाद इसे हमने बढ़ाना है पेपर पेस्टिंग के ऊपर। तो इस तरीके से यहाँ पर रख लेंगे और पेंसिल से या पेन से आप इस तरीके का मार्किंग कर लें। सिर्फ आपको ऊपर की तरफ से इसे बढ़ा लेना है दबाव देने के लिए और बाकी आपको एज it is इसे कट कर लेना है। तो इस डिज़ाइन को मैंने यहाँ पर कट कर लिया है। इसे मैं अटैच कर रही हूँ अस्तर वाले कपड़े पर। तो अस्तर के कपड़े के ऊपर पहले हमने सिलाई लगा लेनी है। आप चाहें तो प्रेस करके इसे चिपका भी सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और इसके बाद अब हमने मेन कपड़ा लेना है। मेन कपड़े के ऊपर हमने इसे अटैच करना है। तो मैं यहाँ पर इसे पलट नहीं रही हूँ। आप अगर पाइपिंग नहीं लगा रहे हैं, लेस लगा रहे हैं तो आप इसे सिलाई लगा करके पलट सकते हैं।
चारों तरफ से मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। अब हमें अस्तर के बराबर इसे कट कर लेना है। तो इस पर भी मैं पाइपिंग अटैच कर रही हूँ, जैसे कि मैंने गले पर लगाई थी। तो सबसे पहले ऊपर वाले पार्ट पर हमने पाइपिंग लगानी है। ये देखिए मैंने यहाँ पर पाइपिंग को अटैच कर दिया है। अब इसे अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। पट्टी को अटैच कर दिया है। अब इसका पाइपिंग बना लेंगे। तो आपको जितना मोटा या पतला रखना है उतना रखते हुए बाकी कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करें और इस तरीके से सिलाई लगाएं। तो देखिए ऊपर वाले डिज़ाइन पर मैंने पाइपिंग बना ली है और अब जो नीचे वाला डिज़ाइन है यहाँ पर भी हमने पाइपिंग बनानी है। तो जैसे ऊपर बनाई थी वैसे ही नीचे भी बना लेंगे। पाइपिंग को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है और दूसरी तरफ से भी मैंने इसी तरीके से पाइपिंग बना ली है। अब हमने चौकोर कपड़े लेने हैं, पाइपिंग वाला कलर और मेन कपड़े के, तो वो मैंने कट करके रखे हुए हैं। इनकी लंबाई चौड़ाई जो है वो ढाई इंच की है, 2.5 इंच, और इसके हमें ट्रायंगल बना लेना है। फ़िलहाल मैं यहाँ पर तीन ट्रायंगल्स बना रही हूँ इस डिज़ाइन में अटैच करने के लिए। तो एक के ऊपर एक इसे इस तरीके से रख लेना है और सिलाई लगाकर इसे पक्का कर लेना है। अब डिज़ाइन के बीचों बीच मैं इसे रख रही हूँ और पाइपिंग के किनारे से सिलाई लगानी है। तो ये वाला डिज़ाइन मेरा बन करके तैयार हो गया है। इसे साइड में रखेंगे और ये जो सभी ट्रायंगल्स वाले डिज़ाइन है इन्हें हमने तैयार कर लेना है। तो सभी को एक एक करके इस तरीके से फोल्ड करते हुए तैयार करेंगे। ये जो मैंने कपड़े लिए हैं चौकोर में, इनकी लंबाई चौड़ाई ढाई इंच ली है, 2.5 इंच। आप तीन इंच के भी ले सकते हैं। तो सभी पैटर्न को हमने एक एक करके तैयार कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर दूसरे कलर वाला जो फैब्रिक है वो भी मैंने तैयार कर लिया है ट्रायंगल। अब एक के ऊपर एक इसे रखना है और इस तरीके से आपको सिलाई लगानी है। जो भी कलर आप रखना चाहते हैं, जैसे कि मैंने जो मेन कपड़ा है उस कलर का फैब्रिक ऊपर की तरफ रखा है। तो यहाँ पर हमने एक एक करके सभी ट्रायंगल के जो डिज़ाइन है उन्हें तैयार कर लेना है। सभी डिज़ाइंस को तैयार करने के बाद हमने इनका एक्स्ट्रा जो कपड़ा है वो कट करके निकाल देना है। तो कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को मैंने यहाँ पर कटिंग कर लिया है। अब देखिए बैक पार्ट को मैं यहाँ पर डबल फोल्ड करके मार्किंग कर रही हूँ वन इंच पर। एक इंच या सवा एक इंच पे आप यहाँ पर इस तरीके से मार्किंग कर लें। मार्किंग पूरी एक जैसी आनी चाहिए और ऐसे ही मार्किंग हमने गले के दूसरे भाग पर भी कर लेनी है। गले के दूसरे साइड भी इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे। यहाँ पर हमने जो डिज़ाइन बनाई है वो अटैच करना है। ये देखिए मैंने मार्किंग अच्छे से कर ली है और अब इस डिज़ाइन को एक एक करके हम यहाँ पर लगा लेंगे इस तरीके से। तो गले की शेप के अकॉर्डिंग ही डिज़ाइन को अटैच करना है।
तो देखिए मैंने यहाँ पर डिज़ाइन को अटैच कर दिया है और जो एक्स्ट्रा कपड़ा बाहर आ रहा है ट्रायंगल्स में से उन्हें कट करके निकाल देना है, क्योंकि यहाँ पर हम लेस अटैच करेंगे। तो जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो आप कट करके निकाल दीजिएगा और अच्छे से इसकी फिनिशिंग कर, करनी है यहाँ पर। अब देखिए मैंने यहाँ पर सेंटर मार्क कर लिया है। सेंटर मार्किंग डिज़ाइन का भी कर लेंगे और सेंटर मार्क से सेंटर मार्क दोनों मिलाते हुए हमने डिज़ाइन को बीचों बीच में रख लेना है। पिन के साथ इसे अटैच कर लेना है। तो दोनों तरफ अच्छे से पिन लगा लेंगे सिलाई लगाने से पहले। अब हमने इस डिज़ाइन को अटैच कर देना है। पाइपिंग के किनारे से सिलाई लगाएंगे और अच्छे से पक्का करते हुए इसे अटैच कर देना है कपड़े के साथ। तो देखिए डिज़ाइन को मैंने अटैच कर दिया है। सेंटर से कपड़े को फोल्ड करेंगे और चार इंच की लंबाई में प्लेट्स अटैच करेंगे। दोनों ही तरफ हमने इसी तरीके से प्लेट्स लगा लेनी है और मैं लगा रही हूँ नीचे की तरफ कमर पट्टी। लगाने से पहले मैंने इसे एक तरफ से फोल्ड कर लिया है और नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए पट्टी को अटैच करना है। फिर एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेंगे और कर लेंगे पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड। तो इस तरीके से फिनिशिंग के साथ मैंने पट्टी को अंदर की तरफ कर लिया है। तो देखिए मैंने यहाँ पर लेस लगा रही हूँ मैं, डिज़ाइन बन के तैयार हो गया है और लेस लगाकर हम इसे डेकोरेट कर देंगे। लेस ये जो डिज़ाइन हमने बनाई है इसका मार्जिन कवर हो जाए इस तरीके से लेस लगाएंगे। तो इसी के साथ फ्रेंड्स मेरा ये नेक डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।